जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल पर। मैं पंडित आशीष शर्मा लेकर आया हूं January 2022 के महीने में कन्या राशि वालों के लिए ग्रहों की स्थिति कैसी रहेगी, यानी ये महीना ग्रहों की स्थितियों से आपको किस प्रकार से प्रभावित करेगा, जिसको हम कहते हैं मासिक rashifal. rashifal यानी चंद्रमा के द्वारा gochar की ग्रह स्थितियों को देखना कि आपकी राशि यदि कन्या है, आपका बोलता नाम कन्या राशि के आधार पर है, या आपकी कुंडली के अंदर चंद्रमा कन्या राशि में बैठे हैं, तो यह वीडियो आपके लिए है। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले गोचरीय स्थिति को आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि आपकी राशि से प्लेनेटरी पोजीशंस कहाँ चल रही है। अब हर ग्रह को अपना एक अधिकार प्राप्त है, हर ग्रह को आपकी राशि से बैठने पर कोई ना कोई काम मिलता है। जैसे नौ ग्रह हैं सूर्य से लेकर केतु तक, जिसमें सबसे पहले अगर हम बात करें सूर्यदेव की, कि सूर्यदेव आपकी राशि से द्वादश के मालिक है। बारहवां घर खर्च, नुकसान, लॉस, इन्वेस्टमेंट, आय से अधिक खर्चा होना या खर्चे से संबंधित परेशानी होना, दवाइयों गोलियों पर, अस्पताल पर पैसा खर्च हो रहा है, उसके लिए जाना जाता है। कहाँ है सूर्य? आपकी राशि से चौथे घर में। क्या हो रहा है? कुछ लोगों के साथ प्रॉपर्टी से संबंधित इन्वेस्टमेंट हुआ। जिन लोगों को gochar ये चला है, ये स्थिति क्योंकि द्वादश के मालिक है, द्वादश यानी इन्वेस्टमेंट, खर्च का मालिक चौथे घर में गया, यानी प्रॉपर्टी से संबंधित इन्वेस्टमेंट करना ऐसे में ठीक रहता है। या कह सकते हैं ऐसा ग्रह घर से संबंधित कुछ खर्च कराता है, घर की डेकोरेशन पे, रिनोवेशन पे, किसी काम को लेकर खर्च कराने का एक योग बनाता है। क्योंकि ये द्वादशेश है तो कभी-कभी व्यक्ति को अपने खर्च को पूरे करने के लिए किसी से पैसे आदि भी उधार लेने पड़ सकते हैं। अब सूर्यदेव 14 जनवरी के बाद राशि परिवर्तन करेंगे, फिर आएंगे ये मकर में, जिसको हम कहते हैं मकर संक्रांति, सूर्य का शनि की राशि में प्रवेश, वर्ष की शुरुआत में प्रवेश। अब जब सूर्यदेव यहाँ मकर के अंदर होंगे तो ये एक शत्रु की राशि होगी। अब द्वादशेश का पंचम में जाना अच्छा नहीं होता, क्योंकि यह आपकी बुद्धि को भ्रमित कर सकता है, आपकी बुद्धि से रॉन्ग डिसीजन दिला सकता है। इसलिए बहुत सोच समझकर आपको आने वाले समय में कार्य करने होंगे, बहुत सोच समझकर आपको खर्च करना होगा, किसी प्रकार के नुकसान में ना हो जाएं या अपनी बुद्धि से कोई गलत डिसीजन ना ले लें, उसका आपको ध्यान देना होगा। क्योंकि सूर्य यहाँ द्वादशेश होकर पंचम में भी बैठे हैं, जो कि उसका एक अपने से छठा स्थान भी है, और ये शनि की शत्रु राशि में भी है। बात करेंगे मंगल की। मंगल आपके लिए प्रबल है। भले ही कन्या राशि वालों के लिए मंगल को शत्रु ग्रह कहा गया है, लेकिन जब तीसरे घर का मालिक तीसरे ही घर में हो, साथ में केतु जैसा ग्रह हो, जिसको ये कहा जाता है कि कुजवत केतु, केतु स्वराशि और उच्च के ग्रह के साथ मिलकर उसके फलों में वृद्धि करने वाला ग्रह माना जाता है। राशि से तीसरे घर में मंगल केतु आपको सहजता, सरलता देता है, आपको हिम्मत देता है, आपको परिस्थिति से लड़ने की क्षमता देता है। आप कहीं ना कहीं अपने शरीर के प्रति सजग होते हैं, आप मेहनत करने के लिए तैयार रहते हैं, आप दिन दुनी रात चौगुनी मेहनत करने के लिए तैयार हैं कि भी मुझे काम मिलना चाहिए, मुझे बस काम मिले तो मैं मेहनत करूं। और ऐसा ग्रह आपको काम देता भी है और आपको आगे बढ़ाता भी है, क्योंकि जब मंगल तीसरे घर में होता है तो चौथी दृष्टि से छठे घर को देखता है। इसको कहते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में सफलता हासिल करने का योग। आपने कोई चुनाव लड़ा, आपने कोई परीक्षा दी, उसका रिजल्ट आपको चाहिए, तो ये आपके लिए एक सफलता का योग बनता है। साथ ही साथ जब मंगल सप्तम दृष्टि से नवम भाव और अठम अष्टम दृष्टि से देखते हैं दशम को, तो ये भाग्य और कर्म के लिए बेहतर है। यही मंगल लगभग 16 जनवरी को राशि परिवर्तन करेंगे। कहाँ आ जाएंगे? धनु राशि के अंदर। अब ये मंगल तीसरे और आठवें के मालिक होकर चौथे घर में है। चौथे घर में भूमि, जमीन, जायदाद, सुख साधन जाने जाते हैं, या पारिवारिक सुख भी हम चौथे ही घर से देखते हैं। पारिवारिक स्थिति भी चौथे घर से देखी जाती है। अब च-, अष्टम का मालिक होकर जब मंगल चौथे घर में चलेगा और चौथी दृष्टि से सप्तम भाव को देखेगा, अब आपको 16 जनवरी के बाद थोड़ा सतर्क रहना होगा कि परिवार में कलह ना हो, परिवार में वातावरण गर्म ना हो, परिवार का माहौल ना गर्मा जाए, या पत्नी के साथ आर्गुमेंट्स ना हो जाए, किसी बात को लेकर विवाद ना हो जाए, वो भी आपको इसी कॉम्बिनेशन में देखना पड़ेगा। क्योंकि मंगल आएंगे चौथे घर के अंदर तो चिंता तो देंगे, चाहे वो मन की चिंता हो, चाहे घर की चिंता हो, परिवार की चिंता हो या वैवाहिक जीवन की चिंता हो, लेकिन देंगे। अपने एग्रेशन पर भी आपको कंट्रोल रखना होगा। बुध आपकी राशि के भी मालिक हैं, कर्म भाव के भी मालिक हैं, छठे घर में राशि से पंचम में चल भी रहे हैं, तो बुध तो यहाँ धन योग में है, राशि का मालिक पंचम में है, बुद्धि, ज्ञान, शिक्षा, डिसीजंस, योजनाओं के बल पर आगे बढ़ने का योग है। दशमेश भी है तो कार्य क्षेत्र में तरक्की है, क्योंकि शनि उसके साथ है, धन योग बन रहा है। आपके द्वारा किया गया कार्य, आपके द्वारा लगा गया ज्ञान आपको लाभ देगा। बुध का राशि परिवर्तन हो जाएगा लगभग 14 जनवरी को, उसके बाद ये शनि की मूल त्रिकोण राशि में आ जाएंगे, ये भी इनके मित्र की ही राशि है। वहीं दशमेश का छठे घर में जाना और राशि के मालिक का छठे घर में जाना, दोनों ही थोड़ा सा लाइफ को टफ बनाते हैं। जब राशि का मालिक छठे में हो तो आप हेल्थ के लिए भी ध्यान रखें, अपने शरीर का आप विशेष तौर पर ध्यान रखें, अपने खान पान का ध्यान रखें, गलतियां ना करें। जब ये ग्रह यहाँ पहुंचेगा, यहाँ से बैठ के ये द्वादश को भी दृष्टि देगा, यानी किसी प्रकार की यात्रा भी कराने में सक्षम है, टूर ट्रैवलिंग्स कराएगा, काम को लेकर आपके यात्रा करा सकता है। दशम का मालिक है तो मेहनत भली होगी, लेकिन मेहनत का फल आपको जरूर मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि धन का कारक बृहस्पति उसी राशि में है, इसलिए आपके बुध को तो एक बढ़ोतरी मिली है, फिर आपके बुध को तो एक सपोर्ट मिली है बृहस्पति की। अब आप बृहस्पति को देखिए, बृहस्पति शनि की राशि में, बृहस्पति शनि की मूल त्रिकोण राशि में और शनि पंचम भाव में मजबूत स्थिति में होंगे। यानी ग्रह जिसकी राशि में बैठा है वह त्रिकोण में मजबूत है, आपके द्वारा किया गया प्रयास सफल रहेगा। बृहस्पति अगर द्वादश भाव को दृष्टि देते हैं तो बृहस्पति दूसरे घर को भी दृष्टि देते हैं, यानी ये प्लेनेट अगर आपसे एक तरफ खर्च को बढ़ा रहा है, वहीं दूसरी तरफ ये आपको आय के साधन भी इकट्ठा करके दे रहा है। बृहस्पति चौथे और सप्तम के मालिक हैं। देखिए यहाँ चौथा और सप्तम के मालिक छठे घर में पहुंचे और वहीं चौथे घर के अंदर मंगल आएगा जो सप्तम को दृष्टि देगा, यानी यहाँ चौथा और सातवां घर दो तरीके से दो बार पीड़ित मिला। इसलिए इस महीने लगभग चौदह तारीख के बाद पारिवारिक स्थितियों का ध्यान रखें, पारिवारिक कलह ना हो जाए, सुख शांति में अभाव ना हो, किसी प्रकार का झगड़ा झंझट परिवार के लोगों से या पति पत्नी के बीच में ना हो, थोड़ा सा ध्यान देना है। ऐसे समय में विवाह से संबंधित किया गया प्रयास भी असफल रहता है। कोई रिश्ता होता है तो वो टूट जाता है, कोई शादी होती है तो उसमें प्रॉब्लम आती है, विवाह नहीं होते, प्रस्ताव नहीं आते, रिश्ते टिकते नहीं हैं, वो इसी कॉम्बिनेशन के कारण देखे जाते हैं। बृहस्पति धन के प्रबल कारक हैं और जब वो इस तरीके से हों तो थोड़ा पैसे से संबंधित खिंचावट तो देते हैं, लेकिन आपके काम कराते रहेंगे, आपको काम लगातार देते रहेंगे। शुक्र आपके लिए एक तरीके से योग कारक ग्रह है। ये ग्रह धन स्थान का मालिक भी है, ये ग्रह नवम का मालिक भी है, ये ग्रह चौथे घर में चल भी रहा है, यानी ये ग्रह आपके लिए बेहतर है। केंद्र त्रिकोण में वक्री ग्रह शुक्र का होना या किसी भी ग्रह का वक्री होना केंद्र त्रिकोण में शुभ ही माना जाता है। तो मक-, एक तो ये बृहस्पति की राशि है, उसके उसमें बैठे हुए हैं, लेकिन स्थिति अच्छी है। चौथे घर के अंदर वक्री शुक्र आया है, नवमेश भी है, द्वितीयेश भी है, यानी भाग्य के लिए भी अच्छा, धन के लिए भी अच्छा। सौम्य ग्रह है, स्वभाव में शुभ है, दशम स्थान को दृष्टि भी देता है, वहीं दशम स्थान पर बृहस्पति की दृष्टि भी होगी। इसका मतलब कार्य क्षेत्र की दृष्टि से शुक्र बढ़िया है। शुक्र आपके लिए किसी भी प्रकार से नुकसानदायक इस महीने नहीं है। शनिदेव राशि से पंचम में है, पंचमेश पंचम में अच्छा होता है। जब वो पंचमेश बुध के साथ हो तो शिक्षा के लिए अच्छा, व्यापार के लिए अच्छा, ज्ञान के लिए अच्छा हो गया। बाद में भले ही बुध इस राशि को छोड़ देंगे, लेकिन वो शनि की दूसरी मूल त्रिकोण में पहुंच जाएंगे, फिर शनिदेव वहां अकेले होंगे, साथ में होंगे सूर्य, तो 14 जनवरी तक स्थिति बहुत बढ़िया। 14 जनवरी के बाद जब सूर्य यहाँ आएंगे, थोड़ा सा निर्णयों में सावधानी रखनी है, क्योंकि सूर्य द्वादशेश होकर शनि की राशि में होंगे, तो घबराना नहीं है, निर्णयों को नाप तोल के लेना है, जल्दबाजी नहीं करनी है। और ये प्लेनेट आपको अच्छी ग्रोथ देगा ही देगा, इसमें कोई संदेह नहीं है, क्योंकि शनि एकादश से, पंचम से और दूसरे स्थान पे दृष्टियों के द्वारा संबंध बनाते हैं, जो सभी स्थान धन स्थान कहलाते हैं। राहु भी शुक्र की राशि में है, शुक्र चौथे घर में है, यानी राहु और केतु दोनों ही यहाँ बेहतर स्थिति में हैं, किसी भी प्रकार से नुकसानदायक नहीं है। तो पहली चिंता जो दिखाई दी वो 14 जनवरी के बाद सूर्य से दिखाई दी कि भी सूर्य द्वादशेश होकर पंचम में आएंगे, निर्णयों पे ध्यान देना होगा। आपके द्वारा किए गई लापरवाही आपका नुकसान ना कर दे, उसका आपको ध्यान देना होगा। बाकी सभी ग्रह अपनी स्थितियों में बेहतर दिखाई दे रहे हैं। ऐसी स्थिति में आप सूर्यदेव की आराधना करें, ऐसी स्थिति में आप बुध देव यानी भगवान विष्णु के किसी भी स्वरूप की आराधना करें, वो आपके लिए सबसे बेहतर रहेगा। तो ये था मेरा आज का विषय कि कन्या राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है January 2022 का महीना। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।